तो आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके विंडूज में कुछ इस तरह का एरर होता है कुछ इस तरह का प्रॉब्लम्स होता है जैसे आप यहां पर देखोगे दी अप्लिकेशन वाज अनेबल टू स्टार्ट करेक्ली 0x100005 क्लिक ओके टू क्लूज दी अप्लिकेशन क कुछ इस तरह का आर्र्स में आपको यहां पर जसला हैं अगर आप करना क्या है कि आपको अपने keyboard में Windows प्लस आर बटन को प्रेस्ट कर आपको यहां पर रन प्रोडाम को ओपिन करना है उपिन करने के बाद फिर आपको यहां पर कुछ करना करना है और करना हे और आपके सिस्टम में जितने बह enjoyed files असलेक करने के बाद के ऑ Luigi अपने keyboard में ही Shift ब्लस डिलींड बटन को इन सब्सक्राइव यहाँ से डिलिट कर देना है तो यहां पे क्या होते हैं कि यहां पर यह problem यह problem की again आपको run prompt open करना है और इस बार आपको यहाँ पर type करना है percent tab percent then okay करना है रहत भी आपको बहुत सारे Inter Reddit फाइल आपको इस सब्कूद से आपको इन सब्सक्राइब उसक्राइब और पर आपको आपको अपने चांट है फिर आपको इसे करना है फिर आपको अगेन eaपको यहां पे रण पराम कोम करना है और इस ऐसले है कि यहां पर इन इस 다ी को फीर क ठीड़ कर窃 उलिक पर जुडN लिट्ट कर देना है अब मैं आपको यहांपे स्टेकेंड में पहता हूँ कि इस्तार्ट फेकाना है और आपको इस्टम फायल चीकर अगंटने करें में में अगे 방법 और स्केंट तो यहा है thankyou यहां पर यहां पर बूस्क जाएगा तो जैसे इसे में आपको बता दूँ तब ही जाकर आप इस command को यूज की जिएगा अब आपको यहां पर इंटर प्रेस करना है अब आप यहां पर कुछ थेकिन पर आपका सिस्टम जो है वह यहां पर सिस्टम में जो भी प्रॉब्लम होगा या इसाठ करना है यहां थे जाना है और यहां पर सर्च करना है और आपको यहां पर सर्च करना है और आपको इसे यहाँ पर ऊपर कर लेना है अब आपको कर ना है कि आपको इन सभी को Londra कर देना है और एसे में आपको बता दूँ कि पर मैं recommend नहीं करता हूँ मने विंडू सी को turn off करने के लिए अगर आपको उस प्रॉब्लम को solve करना है या अपने according आप यहाँ पर turn off कर सकते हो लेकिन मैं यहाँ पर आपको recommend नहीं करता हूँ कि आप यहाँ पर सकते हो जैसे मैं इंसभी औप्षिन को यहाँ पर turn off कर देता हूँ हो आपको अपने start menu में ही या यहाँ पे काम कर सकते हो आप यहां पर अपने keyboard में करना है सिस्टम रिश्टोर करना है और आपके हम पर सिस्टम रिश्टोर करने के बादे में मालूम नहीं होता है तो मैं आपको यहाँ पे clear कर देता हूँ कि restore करने से क्या होता है जैसे आप यहाँ पे अपने system को restore करोगे तो restore करने के दोरान तो उस date के according जो आपका system है वो अतना ही दिन पीछे चला जाएगा मने पास्ट में चला जाएगा अगर आप यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर आपको प्रॉब्लम भी आपके यहाँ पे शॉल हो जाएगा मैं पहले वह प्रॉब्लम नहीं था तो आपका system जैसा भी था as it is वैसा ही हो जाएगा तो वह प्रॉब्लम भी आपका शॉल हो जाएगा तो restore करने से यही होता है और जैसे आप यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर में वीडियो की यह यहनल करना हूं चैसे मैं आपको आपको क्लिक करना है जैसे मैं आपको आगे बता देता हूं क्या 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 करने के बार आपको हम यहाँ पर किसी वह यह पहां पर the Day to select and segunda led कि या उससे पहले का भी आपर हां पर Window decide कर सकते हो क्योंकि उस टाइमने आपका वह यह अरुना हौत तो उस डेट को स्लेक करने के बास आपको हां पर आगे को टॉप क्यों आपको सी ड्राइब को हाँ पे और तो आपको यहां पे फिनिश कर देना है और आपको जो सिस्टम जो है वह आपको यहां पर होना इस्टार्ट हो जाएगा और जैसे मैं आपको बता दूँ कि रिश्टोर होने में 10-15 मिनट का टाइम लगता है कि तर्टी मिन करना है और रिस्टार्ट करने के बाद जो आपका एरर आ रहा है जो प्रॉब्लम आ रहा है वह प्रॉब्लम आपका पर्मरेंटली सॉल्व हो जाएगा तो गाइस मैं फिर मिलता हो नेक्स्ट वीडियो में तिल रैन और बावाई और एक बात और सस्क्राइब बटन पे दो